Peter Pan, that's what they call me.
Hello दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sanscari sumit. Anti rust coating बहुत ज़रूरी हो गई है आज के टाइम में। जैसा कि आपको पता है मानसून भी चल रहा है और इंडिया ऐसी कंट्री है जहां पर रोड्स पे अगर टारमैक भी है उस पर भी इतनी ज़्यादा डस्ट रहती है कि बारिश पड़ते ही वो कीचड़ बन जाता है और मेन हाईवेज़ पर भी इतना कीचड़ रहता ही रहता है कि वो आपकी अंडर बॉडी पे पूरी तरह से लग जाता है। अब यहाँ पर पॉसिबल नहीं है कि हम डेली या हर दूसरे दिन जाके अंडर बॉडी को क्लीन करवाएं बाहर से, इकोनॉमिकल भी नहीं रहता। तो उसके लिए क्या है, prevention is better than cure हमेशा से कहा गया है और उसी सीरीज़ में जो ANTIRUST coating है वो ज़रूरी हो जाती हैं कार के अंडर बॉडी में करवाना, उसको सेफगार्ड करने के लिए। इसीलिए देखिए कंपनीज़ की प्रायोरिटी है, चाहे वो इस चीज़ को अपनी प्रायोरिटी लिस्ट में रख सकती है और कंपलसरी फीचर्स में दे सकती हैं, जैसा कि रेनो ने किया है। हालांकि triber एक इकोनॉमिकल प्रोडक्ट है, लेकिन उसके बावजूद जो triber में जो underbody coating है वो की हुई है ऑलरेडी। मैं मुंह से बोल रहा था, काफ़ी ज़्यादा मैंने अब तक इसके आंसर दिए हैं, मुंह से बताया है, कमेंट्स में भी बताया, लेकिन जब तक आंखों देखा नहीं होता उस पर बिलीव नहीं किया जाता। इस वीडियो में मैं वही दिखाने वाला हूँ, अंडर बॉडी का आपको एक टूर दिया है, कोटिंग किस तरह से दिखती है और कैसी कैसी आपको फील होगी वो मैंने पूरा दिखाया है इसमें, और किस जगह कोटिंग आपको करवानी है। ऐसा नहीं है कि पूरे में ही कोटिंग है, एक पार्ट है वो वीडियो में आप देखना जहाँ पर आपको कोटिंग करवानी ज़रूरी है, वो मैंने आपको बताई है, कितना प्राइस लगना है, किस किस तरह से होनी है वो मैंने इसमें बताया है। तो ये ज़रूर देखिए, आपके बहुत काम आने वाली है। तो दोस्तों मैं आपसे इसके एक अंडर बॉडी टूर की तरफ हूँ। कुछ लोग अंडर बॉडी कोटिंग करवा रहे हैं तो उनके लिए जो मेरी सलाह है वो ये देखिए, आपको ये काला काला दिख रहा होगा ये यहाँ से, तो ये जो ये तेल नहीं है किसी भी तरह का, यही वो मटेरियल है जो हमारी एक अंडर बॉडी कोटिंग की तरह वर्क करता है। ये पहले से प्री अप्लाइड है कंपनी की तरफ से पूरी गाड़ी में। ये देखिए जहाँ भी आपको इस तरह का टेक्सचर दिख रहा है, ये ये पूरी गाड़ी में प्री अप्लाइड है। तो आपको इस चीज़ की टेंशन नहीं लेनी है, आप इस बारे में सोचना छोड़ दीजिए कि आप करवाते हैं तीन हज़ार रुपये चार हज़ार रुपये देकर, तो ये नहीं करवाना आपको। फ़िलहाल के लिए इसको छोड़ सकते हैं, साइड कर सकते हैं। लेकिन जो एक और कोटिंग है साथ के साथ silencer coating, silencer coating अलग होती है, वो आप ज़रूर करवाइए, उसके लिए मैं बिल्कुल आपको कहूँगा। ये देखिए ये पूरी हमारी साइलेंसर की असेंबली है और यहाँ सबसे ज़्यादा जो हीटेड पार्ट है, जो भी हमारा कोरोजन होता है वो इस जगह, यहाँ रिड्यूसर है, ये इस जगह कोरोजन होता है, इस जगह कोरोजन होता है, और जहाँ जहाँ आपको कलर चेंज हुआ हुआ दिख रहा होगा वो हमारे एक्सट्रीम हॉट टेम्परेचर हो जाता है, वहाँ पर वहाँ पर ही कोरोजन होता है और वहीं से किसी भी तरह से डैमेज होता है। इंटरनली हम रोक नहीं सकते, लेकिन एक्सटर्नली हम इस पर कोटिंग करवा के रोक सकते हैं। सात सौ साढ़े सात सौ रुपये की कैन आती है थ्री एम ब्रांड की, वो आप लगा के इस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए silencer coating मस्ट है, वो आप ज़रूर करवाइए। पूरे साइलेंसर पे आपकी एक वो कोटिंग, एक जो कैन होगी वो पूरी साइलेंसर पे इनफ रहेगी।
600 से साढ़े छः सौ और सात साढ़े सात सौ रुपये इस प्राइस ब्रैकेट में ये वेरिएट होता रहता है ऑनलाइन प्राइजेस। और आप ऑनलाइन ऑर्डर करके एक कैन से पूरे साइलेंसर पे कोटिंग करवा सकते हैं, इनफ है। करना कैसे है आपको, इसके लिए लिफ्ट पे, जैसे ये वीडियो में आपने देखा, लिफ्ट पे टांगनी ज़रूरी है। उससे पहले जो आपका नीचे का सरफेस है वो पूरी तरह से क्लीन होना चाहिए, तब वो अच्छे से अप्लाई होती है। और ऐसा पेंट भी नॉर्मल पेंट नहीं है, स्प्रे हो जाता है और जितना ज़्यादा टेम्परेचर ज़्यादा जाता है उतने ज़्यादा इसकी ग्रिप बनती है। दूसरे पेंट से बिल्कुल रिवर्सिबल इसका जो नेचर है वो रहता है, तो इसीलिए ये करवानी ज़रूरी है। और अगर आपको ये चीज़ इन्फॉर्मेटिव लगी हो, आपके काम आने वाली है, तो प्लीज़ लाइक करिए वीडियो को, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कर दीजिए sanscari sumit चैनल को। जय हिंद।
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.